नमस्कार, स्वागत करते हो एक और फ्रेश वीडियो में। रफ्तार के आज में हम बात करेंगे। आपको पता है कि टाटा बहुत ही जल्द अपनी SUV coupe Launch करने वाली है, यानी कि 7 अगस्त को टाटा लॉन्च कर देगी अपने CURVV को। मैं आपको बता दूं, ये जो SUV coupe है, एंट्री सेगमेंट अगर हम कार कंपनी की बात करें, चाहे वो टाटा हो, चाहे वो महिंद्रा हो, चाहे वो हो हुंडई की, अब तक हमें कोई भी कूपे डिज़ाइन की गाड़ी देखने को नहीं मिलती है। पर यहाँ पे एक अच्छा इनिशिएटिव टाटा वालों ने लिया है। टाटा वालों ने कहा यार हम निकालेंगे budget friendly SUV coupe Indian market में, जो कि लॉन्च होगी 7 अगस्त को। ऑलरेडी लोगों ने काफ़ी बार इसकी तस्वीरें देख चुके हैं, लोग काफ़ी ज़्यादा इसको पसंद भी कर रहे हैं। कई लोग कह रहे हैं कि यार गाड़ी का जो डिज़ाइन है वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। अगर हम बात करें यहाँ पर प्राइस की, तो प्राइस भी यार आपको लगभग मैं मान के चलता हूँ अगर 9 लाख से शुरू होती है तो लोग काफ़ी ज़्यादा इसे पसंद करेंगे। पर कहीं ना कहीं हम लोग इसी दौरान एक गाड़ी को भूल जा रहे हैं, वो है Citroen की BASALT. जी हाँ दोस्तों, Tata CURVV से पहले लॉन्च होगी Citroen की BASALT. और अगर हम बात करें Citroen के BASALT के ऊपर, ऑलरेडी मैं कई वीडियो बना रहा हूँ, कई दिनों से बना रहा हूँ, कई अच्छे खासे उस पर व्यूज़ भी आए, लोगों ने ओपिनियन काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है मेरे। अगर हम बात करें Citroen के BASALT को, मैं आपको बता दूं जो Citroen की BASALT है ना, BASALT का जो लुक है काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आया है। अगर हम बात करें उसके डोर हैंडल्स, जो कि काफ़ी लोग कह रहे हैं कि आज भी ओल्ड स्कूल, यानी कि वो जो 2010 में गाड़ियाँ आया करती थी, 2005 में गाड़ियाँ आया करती थी, उसके जैसा ओल्ड स्कूल उसका डिज़ाइन दिया गया है। यहाँ पे कहीं ना कहीं Citroen वालों को सोचना चाहिए था और एक ऐसा डिज़ाइन बनाना चाहिए जो लोगों को पसंद आए, जैसा कि टाटा के CURVV में हम देख सकते हैं। जो डिज़ाइन है, जो डोर हैंडल्स हैं, वो है X U V seven double O से इंस्पायर्ड, और वैसे वाले जो डोर हैंडल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं लुक्स में। वैसे मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो Citroen की BASALT है, अगर हम बात करें उसके इंजन वाइज तो आपको वही 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर इंजन उनका देखने को मिलता है। अगर हम बात करें यहाँ पे परफॉर्मेंस और परफॉर्मेंस की, तो गाड़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस ठीक ठाक निकाल के दे देती है आपको। हालांकि अगर हम बात करें SUV coupe की, तो कहीं ना कहीं जो Citroen की BASALT है, मैं आपको बता दूं वो भी स्टैंड आउट करती है लुक्स के मामले में। हालांकि ये जो प्राइस रहेगा काफ़ी ज़्यादा नोट करने वाला रहेगा, क्योंकि जो प्राइस के ऊपर मैं ये सोच रहा हूँ कि जो Citroen की BASALT है लगभग वो भी 8 के आसपास होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, 8 के आसपास अगर Citroen के BASALT का जो प्राइस रहेगा तो वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर मानी जाएगी, अगर मेरा ये सोचना है। और अगर बात करें CURVV की तो 9 लाख से शुरू हो जानी चाहिए। बेस मॉडल की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, और मैं ऐसा इसलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि अगर ये गाड़ियाँ इतने रेंज में आती है तो लोग काफ़ी ज़्यादा इसको पसंद करेंगे, लेने का भी लोग तभी सोचेंगे, क्योंकि Citroen की BASALT अगर बजट फ्रेंडली और अच्छे SUV coupe design में अगर आ जाती है तो लोग कहीं ना कहीं यार सोचेंगे कि यार इसको ख़रीदते हैं, एक नया सेगमेंट आया है मार्केट में, उसको एक्सप्लोर करते हैं, उसको लेना चाहिए। और जो Citroen है धीरे धीरे चाहे तो अपना धाक भारत में जमा सकता है। क्योंकि अभी तक अगर हम सिट्रॉइन के सेल्स फिगर की बात करें तो इतना ज़्यादा नहीं है। आउटलेट्स की बात करें, यानी कि शोरूम की बात करें तो वो भी बहुत ज़्यादा कम आपको देखने को मिलती है। अगर हम बात करें वहीं पे टाटा की, आपको पता है ऑल ओवर इंडिया कितने बड़े नेटवर्क्स हैं टाटा के यहाँ पे एज़ कंपेयर टू Citroen. हालांकि अभी अभी कंपनी आई है, यानी कि एक दो तीन साल हुआ है, कंपनी को थोड़ा सा आराम देना चाहिए, कंपनी को इस्टेब्लिश होने में समय लगता है थोड़ा सा। हालांकि अगर हम बात करें अच्छे खासे ऑफर्स, डिस्काउंट्स वो लोग निकाल के देते हैं अपने गाड़ी के लिए। कस्टमर फीडबैक की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इसमें सिट्रॉइन ध्यान देती है और अपने कस्टमर का बखूबी अच्छे से ख्याल रखती है सिट्रॉइन। देखते हैं क्या होता है इंडियन मार्केट में। ये दो गाड़ी जो अगस्त के महीने में Launch हो रही है, मैं आपको बता दूं इंडियन रेवोल्यूशन की अगर हम बात करें, वैसा कुछ इनका स्टेटमेंट मैं अगर कहूँ तो गलत नहीं रहेगा। काफ़ी ज़्यादा लोग इन दोनों गाड़ियों को पसंद करने वाले हैं। इनमें से एक गाड़ी ऐसी होगी जो रिकॉर्ड तोड़ सकती है और एक गाड़ी ऐसी होगी जो ज़्यादा लोग ना खरीदें। यानी कि अगर हम बात करें तो 95 और 5% का रेशियो यहाँ देखने को मिल सकता है, या हो सकता है 50-50 भी। सब कुछ डिपेंड होता है प्राइस में, क्योंकि कहीं ना कहीं लोग सोचेंगे यार SUV coupe ले लेता हूँ मैं, अगर प्राइस लगभग सात आठ नौ लाख दस लाख से स्टार्ट हो जाती है तो कहीं ना कहीं लोग ऐसा सोचते हैं कि सात आठ नौ दस लाख के रेंज में अगर उनको एक कूपे डिज़ाइन SUV देखने को मिलती है तो इस बात पे कोई शक नहीं, क्योंकि गाड़ी उस मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगी, क्योंकि डिज़ाइन एक नया आ जाएगा, वरना लोग सेडान में ही फंसे रह जाते हैं। और कूपे डिज़ाइन आपको पता है पीछे से काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगती है, क्योंकि यार उसका जो बोल्ड लुक होता है, जो असली लुक होता है, वो पीछे से ही निकल के आता है। तो देखते हैं क्या होता है। आप लोग स्टे ट्यून रहिए, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बुकिंग वुकिंग सबके बारे में आपको डिटेल में वीडियो लेके आऊँगा। सेफ्टी भी मायने देता है, सेफ्टी के बारे में भी मैंने आपको बताया है कि कौन सी गाड़ी ज़्यादा सेफ हो सकती है। सबको पता है यार टाटा फाइव स्टार लेके ही आएगी। और अगर हम बात करें सिट्रॉइन, तो कहीं ना कहीं सिट्रॉइन की बिल्ड क्वालिटी इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं है। काफ़ी एक्सीडेंट में मैंने खुद वीडियो बनाया जहाँ पे लोग कहते हैं नहीं भाई सिट्रॉइन की जो बिल्ड क्वालिटी है वो इतनी अच्छी नहीं है। देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। अब इंडियन मार्केट में जो रहेगा, आपको बस मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और पूरी जानकारी आपको मिलती रहे सिट्रॉइन के BASALT के बारे में और टाटा के CURVV के बारे में। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। मैं जानना चाहूँगा आप क्या सोचते हैं इन दोनों गाड़ियों को लेके, क्योंकि आखिरकार कस्टमर आप हैं और आप ही लोग एक सही फीडबैक, सही रिव्यू देंगे तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। आपके मुकाबले यानी आप क्या सोचते हो, अपना थिंकिंग ज़रूर शेयर करिएगा यार, आप क्या सोचते हो इन दोनों गाड़ियों के बारे में। बाकी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फोर व्हीलर चाहते हैं तो प्रॉपर तरीके से सीट बेल्ट लगाइए, टू व्हीलर चाहते हैं हेलमेट जरूर पहनिए, स्ट्रैप लगाना ना भूलें। This is me signing off, Raftaar 7811। जय हिंद, जय भारत।